तो जन्माष्टमी आ रही है तो कुछ कान्हा जी के लिए भोग बनाएंगे। तो आज मैं आप लोग के साथ मलाई पेड़ा शेयर करने वाली हूँ, जो बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीक़ों के साथ मैंने आज आपके साथ शेयर किया। आप चाहो तो जन्माष्टमी में इसे बना सकते हो एज अ भोग। तो चलो इसे बनाते हैं। तो इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और बस बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ मैं इसे आपके साथ बना के रेडी करूँगी। तो यहाँ मैंने सबसे पहले पैन चढ़ा लिया है। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे टू टेबल स्पून घी इसमें ऐड किया। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने हाफ़ कप दूध ऐड किया है। उसके बाद फिर मैं इसे अच्छी तरीके से मिक्स करते जाऊँगी कंटिन्यूसली। और उसके बाद फिर जब घी और दूध अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा और थोड़ा उबाल आ जाएगा दूध में, उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने एक कप मिल्क पाउडर इसमें ऐड किया है। उसके बाद फिर सब चीज़ को हम लोग मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हम लोग फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे, जिससे एकदम लम्स ना पड़े, एकदम लम्स फ्री हो। तो उसके लिए पहले हम लोग यहाँ फ्लेम को ऑफ़ करके अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद फिर हम फ्लेम को ऑन करेंगे और इसे तब तक हम लोग कंटिन्यूसली चलाएंगे जब तक कि एकदम ऐसा डो के फॉर्म में ना हो जाए और जो हमारा ये दूध और घी का पेस्ट है ना, वो अच्छी तरीके से एकदम स्लरी के फॉर्म में कन्वर्ट ना हो जाए। तो बिल्कुल इस तरह की कंसिस्टेंसी होने लगेगी और ये एकदम अच्छी तरीके से थिक होते जाएगा। तो इसी तरह से कंटिन्यूसली चलाते जाना है और साइड से भी हम लोग थोड़ा क्लीन करते जाएंगे। और उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने टू टेबल स्पून घर की एकदम फ्रेश मलाई यूज़ की है। उसके बाद फिर इसे भी कंटिन्यूसली चला के अच्छी तरीके से हम लोग मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद फिर सब चीज़ को अच्छी तरीके से मिक्स करके वो हम लोग इसे एकदम एक डो के फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे। तो यहाँ पे फ्लेम एकदम लो रखेंगे और इसे कंटिन्यूसली एकदम हल्के हाथों से चलाते जाना है जब तक एकदम ये डो के फॉर्म में ना हो जाए। तो ये देखो एकदम इस तरह से हो जाएगा, मतलब प्रॉपर प्रॉपर जो घी है ना वो अच्छी तरीके से छोड़ देगा। और ये देखो बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब उसके बाद फिर हम लोग इसे थोड़ा ठंडा करेंगे। तो एकदम इसे ठंडा कर लेना है, उसके बाद ही इसमें हम लोग चीनी ऐड करेंगे। नहीं तो अगर हम लोग इसमें पहले चीनी ऐड कर देंगे ना तो ये जो है पिघलने लगेगा और उसके बाद फिर जो हमारे पेड़े हैं वो ख़राब हो जाएंगे। तो इसे एकदम अच्छी तरीके से एकदम ठंडा कर देना है। इसे फ्रिज में स्टोर करके ठंडा नहीं करना है, नॉर्मल इसे एयर में छोड़ देना, इससे ये एकदम ठंडा हो जाएगा। उसके बाद ये एकदम प्रॉपर ठंडा हो चुका था। फिर यहाँ पे मैंने एक कटोरी यहाँ पीसी हुई चीनी ऐड की, एक छोटी चम्मच यहाँ मैंने इलायची का पाउडर ऐड किया है। सब चीज़ को एकदम अच्छी तरीके से हाथों से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद फिर इसे एकदम एक डो के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। अब उसके बाद फिर इससे हम लोग छोटे छोटे पेड़े बना के रेडी कर लेंगे। तो ये देखो कितने सिंपल तरीक़ों के साथ मैंने आज आपके साथ ये मलाई पेड़े की रेसिपी शेयर की है। तो आप ज़रूरी से एक बार घर पे ट्राई करना और मुझे बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आप चाहो तो कोई तीज में, त्यौहार में या कोई फेस्टिवल में या फिर ओकेज़नली या फिर घर पे भी खाने के लिए बना सकते हो। बहुत ही आसान तरीक़ों के साथ मैंने आपके साथ शेयर किया और बस दो से तीन चीज़ों में ये बन के रेडी है। तो इतना ईज़िली मैंने आपको बताया है कि आप एकदम ईज़िली घर पे बना लोगे, मार्केट से लाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो अब इसे आप ज़रूर ट्राई करना और मुझे बताना कमेंट सेक्शन में कि आपने बनाया तो एकदम परफेक्ट बना कि नहीं। अब उसके बाद फिर यहाँ पे हम लोग पिस्ता से गार्निश करेंगे। तो आपके पास चाहे कोई भी ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल हो आप उससे गार्निश कर सकते हो, नहीं तो इसे एज़ it is जो जैसा है वैसे भी सर्व कर सकते हो।
तो आप मुझे बताना कमेंट सेक्शन में कि और भी सारी रेसिपी जो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, आप इसे बनाते हो तो कैसी आपकी बनती है, परफेक्ट बनती है कि नहीं। अब जब यहाँ तक आ गए हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, शेयर करो और देखो सब्सक्राइब करने में कंजूसी मत किया।